इसका नाम है गौरी थोड़ी सी पागल है लेकिन बहुत हैं इंटेलिजन्ट है बीबीएम की पढ़ाई की है और अब एंबीए कर रही है फिलहा लव टीवी में एंकर बनकर तीन साल से काम कर रही है बहुत ही फेमस है हर कोई इसका फैन है लेकिन गौरी को इंसान देखते ही की ऐलर्जी हो जाती है उसका कारण है उसके माता और पिता गौरी के बड़े होते ही उन्होंने भाग कर शादी की कन्फ्यूज मत होई यह अलग अलग शादी की उस दिन से गौरी का दूसरे इंसान के साथ जमता ही नहीं है थोड़ा टूदपेश चाहिए था कि कितनी ख़ भाई बहन दोस्त सब यह जूजू ही है इन दोनों में बहुत ही ज्यादा अटैच्मेंट है गौरी अपने जूजू के साथ कलरफुल वर्ल्ड में वहुत ही कूल तरीके से जी रही है लेकिन हर इंसान में कोई ना कोई प्रॉब्लम तो होती ही है गौरी का वन अन उनली व कि इस एरिया में नहीं हो क्या है हलो गुरी इमनिंग और नमस्ते मैं आपकी प्यारी गौरी लाव टीवी में आपके फेवरेट प्रोग्राम सुनो प्रेमियों में आपका स्वागत करती हूं आज का हमारा सवाल यह है कि लड़के हमारे पीछे पढ़कर आई लव यू कहें तो उस वक्त लड़कियों को आखिर कौन सब फैसला लेना चाहिए और कैसे रियाद करना चाहिए चलिए हमारा पहला कॉलर रेड़ी है उनसे बात करते हैं हलो कहां से बात कर रहे हैं और आपका नाम क्या है हेलो बेबे लाव यू आज का सवाल पता है आपको रिपीट प्लीज कोई लड़का अगर हमारे पीछे पढ़कर आई लव यू कहे तो क्या बोली तो आई लव यू एंक्यू शोना इतने दिनों बाद तुम्हें मुझे प्यार हुआ है ना इतना ही काफी है लगता है आपका कान ठीक से काम नहीं कर रहा है मैं बात कर ही हूँ लड़कों के बारे में अगर कोई लड़का आई लेव यू कहे तो लड़की को कैसे भीयाट करना चाहिए सिंपल है तुरंत मांग कर किस कर देना चाहिए सर्ब कट करने के लिए बोल रही है उसी के वज़े से तो प्रोग्राम चल रहा है डिमांडिंग है चलने लो यह तो आपका फैसला है ना यह सिर्फ मेरे अकेले का फैसला नहीं है जवान हुए हर लड़के का यही फैसला होता है अच्छा यह बताएं आपके लिए कौन सा गाना प्ले करूं अहां कैमेरे के सामन कितने ब्यूडिफुल लगती हो मेरी जान एज यूज्वल गौरी अम्मा तुम्हारा पती कौन है यह गाना बजाओ ऑँ अहां बेलकुल बजाओंगी सुनिये और एंजॉय कीजिए हलो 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 बेब लव यू तुम खूब सुरत दिखोगी तो मुझे अच्छा लगेगा मुझे परिशान होकर अगर गौरी को थोड़ा सा भी सुकुन किसे से मिलता है तो उसकी वजह है जूजू क्योंकि मैं डाइनासौर को देखकर भी नहीं डरता लेकिन जूजू को देखकर मेरी निकल जाती है सूसू जानते हो मुझे बच्पन में तुम्हें कुत्तों से ब होने वाला है देखते रहे हैं पता चल जाएगा नमस्ते मैं हूँ आपकी प्यारी गौरी लाव टीवी पर सुनो प्रेमियो प्रोग्राम में वालेंटाइन्स डे स्पेशल में आपका स्वागत करती हूं तो हमारा आज का सवाल है प्यार में एक भ्रष्ट प्रेमी क्या बाते करता है और प्यार में बेस्ट प्रेमी क्या बाते करता है आपका जवाब एक ही लाइन में होना चाहिए मगर आप सबके जवाब अलग-अलग होने चाहिए आज के इस स्पेशल एपिसोड को जज करने आए हैं स्पेशल गेस्ट सो प्लीज वालकम आज स्पेशल जज़स्ट हेलो, हेलो बलूज इतन नहीं है क्या, पीजे से एंटी देख रहा है प्यार के लिए अपनी जान देना एक सच्चे प्रेमी की निशानी है पास रहना हर एक प्रेमी को पसंद आता है लेकिन दूर रहने में हर प्रेमी को कश्ट होता है ये तो ठीक है, लेकिन ये कोई ऐसा अंसा नहीं है जिसे ना मिले आप में से कोई तो एक होगा जो बेस्ट आंसर देके वेलेंटाइन का प्राइस जीच सके I love you आई लव यू बट ये एक भ्रश्ट प्रेमी की बात है बड़ लव यू ये एक बेस्ट प्रेमी की बात है नहीं समझे क्या मैं तुमसे प्यार करता हूँ मगर जाती धरम भेद अंतर ये सब भ्रश्ट प्रेमी की बात है जाती धरम नीती जाइदाद बड़ मैं तुमसे प्यार करता हूँ ये एक बेस्ट प्रेमी की बात है तैंक यू थैंक यू लव यू बेबी एय यंग मैन कॉंग्राइट्स थैंक यू सर सिर्फ कॉंग्राइट्स बोलने से नहीं चलेगा मेरी एक इच्छा है सर ये गौरी मेरी फेवरेट मैं इसका बहुत बड़ा फैन रोज फॉलू करता हूँ न सर इनके हाथ से प्राइज लेना मेरा ड्रीम है सर अभी जो प्राइज जिता है वो इनके हाथों से दिलवा दीजिए ना है अप्पी वेलेंटाइन्स दे थैंक यू सर हां थैंक यू थैंक यू जबाब बहुत अच्छा है था हां चोड़ो डायलोग बोल कर मैंने अपना टैलेंट प्रूफ किया है इतनी आसानी से कैसे छोड़ दू लव यू हां तो यह है लखी की जिंदगी लखी की जिंदगी में सिर्फ दो ही गोल हैं पहला मालूम नहीं लेकिन दूसरी करने गोरी, है क्याहिए ऋटेस्थी ऒंडी रूव य। समय को हो जाती है य। पार हैं अम्य। अल्डर्य वाः तर्श थीत तेस्कन दिन। मैंने आपको पहले कहीं देखने का चांस ही नहीं है आप वहां से यहां क्यों आप अपना पड़ोग पढ़ो सेल फोन? मी? अर यो किडिंग? भीक मांगने वाले के पास भी मोबाइल रहता है तो मैंने तो यूज करना ही छोड़ दिया जब मैं यूज करता था तब 32 रूपीज आउट गोईं 16 रूपीज इनकमिंग एए आम गटिंग एट फोन सैटलाइट फोन हलो इस बार पका भर इंट्रेस्टिंग वैसे तुम्हारे डैड क्या करते हैं मैं डैड ओंस ग्रेनाइट फैक्ट्री वाट अबोट यू मॉम मां तो बहुत बीजी है मना करने के बाद भी समा सेवा करती रहती है आपके पास इतना है तो आप खुद ही आड क्योंने डिरेक्ट करते हाय यू किड़ेंग इस फाल्त उसे आड को मैं डिरेट करूं यह डबा बनाने के लिए डबा डिरेटर है ना लू डेक्टर आ गए या सिटी उस डायरेक्टर को ही तो मैं डबा गहां उसे कोई डइरेक वो तो एक फालतू डबबा है, वेस्ट बॉड़ी है ओहो, डिरेक्टर सब रड़ी है, सर आपके बारे में बात कर रहा था सुना मैंने, मेरे ही बारे में बात कर रहा था सर वो गेट लास्ट आनन्द, आनन्द, यहां आनन्द कौन है वो तुझे ही बुला रहे है यह है मिस्टर आनन्द, बेचर अपना नाम ही भूल गया लोग किसी और नाम से इसे बुलाते हैं, अब वो क्या नाम है, अब ही पता चल जाएगा यह लिज़ी सर, नमस्ते SSLC में 625 में 420 प्यूसी में भी 600 में 420 सर, मैंने revolution लिखा, फिर मुझे 5 मार्क्स ज्यादा मिले थे अगर ऐसा है तो 425 होना चाहिए था ना बाद में एंगलिश पर 5 मार्क्स कम हो गया, वापस से 420 हो गया सर इस नोट माई मिस्टेक सर सर, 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 डिगरी के मार्क्स दिखिए ना सर उसे देखने के ज़रुरत नहीं है मुझे, उसमें भी 420 ही होगा क्या सर, बिना मार्क्स कार्ट देखिए आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं आपका चेहरा ही देखकर बोल सकता है प्लीज लीव सर, नोकरी मिलेगी ना नोकरी, नोकरी कुछ नहीं, चलो सर, मेरे मार्क्स अच्छे नहीं है, क्या मार्क्स तो अच्छे हैं, लेकिन आपके जो नंबर्स हैं वो अच्छे नहीं है, 420 सर, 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 मिरी बास सुरीए टाइम क्या हुआ 420, आपने बुलाय है, सर यो, get up एई, ओवर, बहुत ओवर कर रहा है तू रिलाक्स डूड, चिल एई, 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 पागल कहीं के, मेरे सामने स्टाइल मत मार एक तो नोकरी नहीं मिली, इसलिए में टेंशन में उपर से ये हुशारी दिखा रहा है अबे 420, तुझे इस जनम में तो नोकरी नहीं मिलने वाली, ले, अब तू रोज बस एक ही काम कर इस प्लेट की सफाई करता जा जैसे लोग तुझको न, बुला-बुला के सामने से नोकरी दे रहे हो, हलो, तू भी रिजक्ट हो गया है, इसलिए तुझको मिली है सिर्फ ये बकवास प्लेट इस प्लेट को तुझको बकवास कह रहा है, 200 साल पुराना एंटिक पीस है ये, वेलेंटाइन्स डे में ये प्राइज रखा था, तो मैं जीत कर आया था, और इसका फीचर ये है, कि ये मुझे मेरी गवरी ने अपने हाथों से दिया, वेंबल्टन प्लेट से भी ज्यादा इंपोर्टन्ट है, ए लकी, यार हमें आखिर नौकरी कब मिलेगी, नौकरी, हमें नौकरी की क्या जरूरत है, हमारे लिए नौकरी करने वाला एक है न, कहा है वो अभी तक आया है नि, रिटा प्लीज, मना मत करना, ये गिफ्ट ले लो, देखो आंच, मैं अभी बता देत या तो मैं या वो लोग, डिसाइड कर लो, अरे यार यहीं कहीं रखा था, यार मेरा अंधा फियर नहीं मिल रहा है, क्या अनुमान, आज लेड हो गया, ये क्या, रूम को उतना गंदा कर दिया, थोड़ा साफ नहीं रख सकते, अबे 420, ये बड़ा साब नीटनेस के बार मेरे मेरे व्हें कुछ पता है, पुराना स्कूल, राम भत हनुमान, राम भत हनुमान, इस दिन तेरी नाग बहनी बंद होगी, उसी दिन तुछे क्लास में बैठाऊंगा, तु तेरी तो स्कूल के बड़ तेरा नाग पूरा-पुरा भरा रहता था ता, और हमें नीटनेस सिखा रहा है अभी तक सोई हो अरे उठो जड़ा दुनिया देखो ए अनुमान जा कर अपना काम देखना मैं जो दुनिया देख रहा हूँ ना वो तुने नहीं देखी है ए लकी तुस्से कुछ बोलना बेकार है देख जाहा जाहां इंटरव्यूज है सारी इस पेपर में हैं इंटरव्यूज में जाओ में समित कर ना या या लगी और टाइम पे खाना एका लेना हाँ यह पैसे कहा रखों पेपर वहां पे रख पैसा यहां पे रख घूटे समय ना भगवान के सामने हाथ जोड़की जाना अच्छा होगा अब चुप चाप जाना यार अगर भगवान के सामने हाथ जोड़ने के बाद सब कुछ ठीक होता तो सारे पंडित अंबानी के रेंज में रहते हैं भगवान बोल रहा है भगवान अब क्या कर लेगा तेरा भगवान पत्थर के सामने हाथ जोड़ते हैं सब लुग कि आटो कि आटो कि आटो कि आटो कि आटो जाए पी-म्टीसी अभी नीचे उतरओ वाइए हम जैसे स्मार्ट लोग बसमें चड़नी सकते क्या है यह लेडिस बास है जैसे नाट अलावट है समझ में नहीं आता तुझे कॉमन सेस्ट नाम की चीज नहीं है क्या प्लीज मैडम प्लीज वेस्ट कुछ नहीं नीचे उतर एक बार बोला ना जैंट्स नॉट अलावड पता नहीं कहां से आ जाते मैं मर्द हूं यह किसने का मजा कर रहा है ना तू आरे तुझे देखकर ही पता चल रहा है क्या देखने से पता चल रहा है देख मजाक मत कर देखने से पता चल जाता है वही तो क्या देखने से पता चलता है स्टूप कर रहा था ना देखने से पता चल जाता है वही तो क्या देखने से पता चलता है बताया नहीं के बंटी आपके लिए एक सॉंग प्ले कर रही हूं सुनिया रंचोई कीजिए कास्टिंग कानी हो जाएगी वो मुझे बता देगा हेलो हेलो गौरी जूजू बहुत है डल देख रहा है उसकी तबिया ठीक नहीं लग रही वह कुछ खाप में नहीं रहा है ठीक है मैं आ रही करके चली जाओ वो मुझे अभी जाना होगे लाइव कवरेज चल रही है ऐसे बीच में थोड़ी छोड़के जा सकती हो आदा घंटे की तो बात है करोड़ों लोग देख रहे हैं स्वें मुझे अभी जाना है एई आदा घंटा लेट होने से तुम्हारा कुत्ता मर नहीं और अगर वो मर भी गया तो मैं तुम्हें दूसरा ला दूँगा ना प्रोग्राम नहीं रुकेगा चलो अगर तुम्हारा बेटा मर जाएगा तो वो भी दूसरा ले आओगे वोट रभी शार यू टॉकिंग अपने कुत्ते का कमपैजेन मेरे बेटे से कर रही हो तुम्ह अचकल तो काले पीले लोग भी लड़किया पटा लेते हैं और तू देखने में इतना अच्छा है फिर तेरे से वो लड़की क्यों नहीं पट रही है क्या कर सकते हैं लगी एक सूपर आइडिया है सुन सीन नमबर वन इस एरिये के अंदर में कुछ लोगों को सेट करता जब गौरी तेरे साथ आएगी तो वो लोग उसको छेड़ेंगे सीन नमबर 3 तेरी हीरो की तरह एंट्री होगे और तू फाइट करेगा सीन नमबर 4 हमेशा की तरह हीरो हीरो इनको पटा कर ले जाएगा कैसा लगा आइडिया पुरानी फिल्मों का बेकार आइडिया दे र इस आइडिया को इस्तेमाल करके कभी न पटने वाली हिरो इन भी हिरो से पढ़ जाती है और फिर रोमैंटिक गाना होता है जैसा बोलता हूं तू ऐसा कर हां हेलो बेबे लव यू मैंने मैंने हैपी रिटेंस आफ देए आज मेरा बर्थडे है किसने कहा तुमसे मैंने कैस कीया क्योंकि मुझे ड्रेसिंग सेंस और गेसिंग सेंस कुछ ज्यादा ही है नॉंसेंस आज मेरा बर्थे नहीं है ज्यादा है कभी ना कभी तो तुम्हारा बर्च डे आएगा इना करो पार्थडे आज मेरा है उसका नहीं है नंदू का है ऐसा फोर ट्वेंटे ने आए हुए तूफान को करके रोक दूँगा अगर आग की बारिश हो तो उसका सामना करते हुए अम्रेला पकड़कर माइल्ड मेंटेन करता हूं टेंचन नहीं लेता हूं लेकिन गौरी को अगर तुने छेड़ा तो तेरी है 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 वाइल्ड बन जाओंगा हलो यह दर असल वो सब लोग मुझे नहीं चिड़ा रहे तुम्हें चिड़ा रहे तुम्हें चिड़ा रहे तुम्हें चिड़ाने दो दोनों तो एकी बात है ना हां देखते रहे ना अभी में एक एक को कैसे फटकाता हूं हूं हां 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 ह इसकी हरकतों को रोपने वाला कोई भी नहीं आया कुछ ज्यादा ही उड़ रहा है यह पर आप लोग भले इंसान लगते हो इसका क्या करना है आज कही दिन का इतिजार कर ली थी मैं कब से तो बुरी तरह मार खॉय और मेरी आखो को वो देख कर सुखूर मिल जाए देखोगी तुम्हारी इच्छा जरूर पूरी होगी लेकिन वो लोग मुझे नहीं उन तोगों को मार खाते हुए देखोगी हाँ चला आजा कौन किसको मारेगा इस बात का यही फैसला कर लेते हैं इतना मोटा है तेरी मा तुझे क्या खिलाती है हाँ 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 फाइट मत करना हुम हाँ खून खून आने के बाद ही तो हीरो मारता है ना है यह तो मैंने सिनेमा में देखा है मार खाने के लिए पैसे लिए ना तो अभी मार खाने का मैं मार खाऊंगा तेरी तो यह तो का मसा हुरा है यार यह बाद है थायरों यह वे करना हुए तो यह थी चोड़ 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 मिझा आए-पूं है अरे पिरापेंड हई आजा आजा मारेगा मारेगा ऐजा आजा मार मुझे मार पी.. लोड़्य.. क्या बैप्टेटीह... अम्मा, अरु बाप्पे, ज्या करू? नहीं, अम्मा कित्मन ड्रामा करता है हाई हाई मुन्न लिक हाई हाई हुाई हाई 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 हढ़ँ प्र opinions क जू खब हढ़ँँ ऑई हम व्रemit में जूब खब बहुँ जू रहड़ом रहा है घगकी हुआ likes अाओ कarı और अरै के अाओ कर द利म! हुआ कर रख को आरै tes भी प्ज़न'ól प्भुड़ के रईके हुँ क्या पूसरेट मुझे यानग कहतें को यहको lite आपड़ आपड़ में तक किष्टीकर खा मुझे यह उन्ग्यक्विक बिता नग्यक्व कुछ उन्गैलagu क्या ऊल्ग उन्गव यह सुसस्च्टब्भि खार निसल्धे हैं हुपरालन दवार बारा की birthdayऊ districts how to go rock Vernon मेरी फॉर इतने दीन आчи तक तो भगवा ने तुम्हें मेरा डेंजर सांग देखने का का मॉका अब फॉर देखने का भी मॉका दे दिया यूनो वाट, सच कहो तो लखी मैं नहीं, लखी तुम हो, यह नहीं तो और क्या, अब जल्दी से बता दो तुम्हारा बर्डे कब है, वरना मैं रोज आकर तुम्हें ग्रीटिंग दे करता रहूंगा, हैपी बर्डे, उसका नहीं मेरा है, मेरा, मारे पाप्रे, कैसा लिए, स प्रेंशन मतलो बॉस, यह लड़के लोग बहुत सिम्लिफाइट करते हैं, दिखने लगता है, वैस, सॉरी बॉस, बार खुलने में तोड़ी देर हो गई, इसलिए मुझे आने में भी तोड़ी देर हो गई, बॉस, कैसा लाए, अपना गैंग बिलकुल मजता है, बॉस, ब आज तक यह सब मैंने फिल्मों में होता हुआ दिखा है, पर तुम तो फिल्मों से भी दो कदम आगे हो, यूँ, चास करो है, स्टुपिड, कलती से मिसो गया, मिसो गया, मुझे वहां तो ने बेवकुब बना दिया ना मैं, पेचारा हुआ, पेचारा है क्या है, तेरी वार्ट लगातों, क्या है, मेरे आइडिय की वो जैसे तुझे सच में फाइट करनी पड़ी यार, अब इस फाइट में तुझे चोट लगी गया, वो चोट, उस फाइट में तुझे चोट लगी गया, मुझे खुरा यकिन, जिन्दगी में तुम दोनों के सुधरने का कोई लक्षड नहीं दिख रहा है, कैसे दिखेगा, पीकर तु टली हो गया है, तेरी आखें पूरी लाल हो गई है, लेकिन हमारा फूचर हमको पूरा ब्राइट दिखाई देरा है, मेरी लाइफ में सिर्फ एकी टेंशन है यार, तुम दोनों को सेटल होना है, हम हो जाएंगे, तु अपना देख ले, देख तो लूँगा, पर तुम दोनों को बुरा लग सकता है, बुरा क्यों, किसलिए, कल सुबह मैं रीटा के साथ यूएस से जा रहा हूँ, जा, मेरा आशिरवाद तेरे साथ हमेशा रहेगा, वहाँ जाने के बाद मेरी हेल्प चाहिए, तो मुझे फोन करना, शर्माना मत, मैं यहां से जा रहा हूँ, यह सुनके तुम्हें कुछ फिल नहीं हो रहा है, फिल, कैसा है रही यह, फिल होने के लिए तु ऊपर जा रहे यह, हनुमान, रुक, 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 यह, हनुमान, तेरा जाना जरूरी है क्या, लक्की, मैं जा रहा हूँ, अरे क्या हनुमान, कल राज से तु गया ही ने क्या, चल, जल्दी जा यार, हनुमान ता, हनुमान ता, हनुमान ता, ह क्या करेंगे कुछ करना होगा है रात की जो बची हुए वो लेकिया हुआ कर देखने ही रही है घर तो यह है ना उसका चलने का लड़की के पीछे भागे तो तो तेरी जिन्दे की बरबाद को फोगा जै कहा चाब सो बाकई आर्र तो तो जाएगे जाइग सब जाए फटिर लो जाए जाएगा था जारल का उस्टिलियू निष और more प्रॉब्लम लव प्रॉब्लम हेई वाट यू दूइंग वाट सेमी गॉल्स गॉरे गॉरे तू बहुत ही चालाग है आज कुछ ना कुछ डिसाइड करना ही है डू और डाई लव और लेव क्या है सुबहे सुबहे पीकर रहे हो क्या है और गया तो क्या कर लोगी तुझ जैसे लड़कियों के सामने दारू भी क्या हो तो ही समझती है सभी लड़के आई एस एकसाम का प्रिपेरेशन करने की तरह प्रिपेर होके आते हैं और आई लव यू बोलता है तो तुम पानी पीने जितना असान इसे नौ कह देती हो हम कीई के लिए हमने तक बना कर छैता सब्सक्राब बनाया है अर बहूत कुछ मुझे याद नहीं हारा है तुम ने अनौ हमारा बेंट बजाया हमारा दिमाग कर गले तक पिला कर इंडिरेक्ली हमारे हाथों से बाहर खुलवा दिया हम पीप पी कर हमारी किड्नी लीवर डैमेज होने के बाद हमारी समाधी बन जाती है रहे कैसी लड़किया हो तुम यह कौन है पागल कहीं का करेंब क्यों ऐसे घूर रही है तुब आप फिमस है तेरे बहुत सारे फैंस है गाउं की तू एक राजकुमर ये क्या है मैं भी कुछ कम नहीं हूं मेरे पीछे बहुत लड़कियां पड़ी हैं लेकिन मैं तेरे पीछे पड़ाओं देखा यहां सा चुप चाप चले जाओ अब बहुत बुरा होगा धमकी दे रही है क्या गौरी है आज कुछ ना कुछ एक डिसाइड करना ही है कौन आकर क्या कर ले आजा बे आजा आजा इतना सब रड़ी करके क्या आया हूं तो तुझे कैसे बूलो हैं तेक दिस हड़ी एंद केप कॉइट योर डर्टी डॉग हो अशर निवार है नानंवेज नए कई गालकता है वेज भी है अबेज अपने दिमाग गर पर छोड़के आया क्या अबेज चोड़ कर गया है तब से बेचाले की लाइफ ब्लैक और ब्लैक हो गई है किसी दूसरे के पैग में जीने वाला लकी कंगाल हो गया है मगर इक्स्ट्रा चर्वी बिल्कुल कम नहीं हुई है उसे लगता है कि कमपणिया उसे नौकरी देने के लिए आखे बिचाय बैठी है यह लकी आपके पास नौकरी ढूंटे हुए आया है तो यह आपका लख है काम दे दिजिए ओवर नाइट में आपकी कमपणी को मैं डैवलप कर दूँगा कुछ जादा नहीं बोल रहा हो यहां कोई नौकरी नहीं है जाओ धीरे धीरे नौकरी मांगने का तरीका बदलता हुआ नजर आ रहा था लखी का सर आपकी कमपणी में काम दे दिजे मैं सिंसिरली काम करके आपकी कमपणी का नाम रोशन कर दूँगा सर हमारी कमपणी का अच्छा नाम है आरे तु क्या रोशन करेगा आखिर तक तो लखी बेचारा नौकरी की भीख मांगने पर भी उतारू हो गया था और ये 420 तो कितना भी रगड ले लेकिन इस जनमें तो नौकरी मिलने से रही उसे क्या करना एक कुछ समझ में नहीं आ रहा था तो हो अपना सामान बेचने लगा लेकिन गौरी का भूत उसके सर से नहीं उतरा भीखारी हो चुका लगी गौरी के लिए रोज एक गुलाब खरीता था आखों के सामदे से जाती थी गौरी लेकि नहीं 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 पहले काम फिर गौरी ऐसा स्तोषने लगा था लगी मगर वेचारी को कोई नौकरी नहीं मिली गौरी से शादी करके एड कंपणी में काम करने की स्तोषने वाला लगी बहुत बेकार की जिन्दगी जीने लगा इन छे महिनों में वेचारा बिलकुल फुटपाथ पर आ गया लेकिन एटिट्यूड तो एटिट्यूड होता है बॉस लगी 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 तुने पेपर देखा पेपर देखा तुने क्यों सरकार गिर गई क्या अरे नहीं है तरी नौकरी की बात है आरे वह सब तो वेस्ट है आजकल तो सब experience मांगते हैं इस नौकरी में experience की जरूरती नहीं है हां हां धेर सारा पैसा तेरे मन पसंद वाली नौकरी है ये आर्ड डारेक्टर की पोस्ट है यार देख ये जॉब तेरी लाइफ बना देगी यार ये गोल्डन चांस है भाई देख शैमी का creative solutions मस्त है ना कंश के अंदर का गुश रहे हो क्या चाहिए तुम्हें इंटर्वीव के लिए जा रहा हूं इंटर्वीव सालत में हां लुकर मैं तो बाती मॉडल हूं एजस करना पति है तुम्हें थुम्हें अंदर नहीं जाने दे सकता। वाई, वाट्स रॉंग मैन, ऐसे चम-चम करके आने माले लोगों को हमारी कमपणी में एंट्री नहीं है, यहाँ यहाँ चम-चम, इस स्टाइल, फैशन, मैं यहाँ अर्टर के पोस्ट के लिए आया हूँ, तुझे समझ में नहीं आएगा, साइट प्लीज, हैलो, मैंने तु वहाँ देखो, हमारे एंपलॉईज कितने जंडलमें दिख रहे हैं, ऐसे बन के आओगे ना, तो काम छोड़ो, कोई अंदर भी नहीं जाने देगा तुम्हें, भाईया, मुझे नौकरी की सक्त जरूरत है, बहुत मुश्किल में हूँ भाई, खाने को भी पैसे नहीं है, अगर अंदर चोड़ो के तो नौकरी लेके आजाओंगा, भागवान के लिए अंदर जाने दो, दिखने में उल्टे सीधे जरूर हो, लेकिन लड़के अच्छे हो तुम्हें, एक काम करा, कल भी यहाँ ऐसे इंटरव्यू होगा, अगर तुम यहाँ काम करना चाहते हो, त तो अपना यह हुलिया बदल देना और अच्छे से आना, तो मैं तुम्हें अंदर जाने दूगा, तिको रूल्स रूल्स होते हैं, भाई प्लीज भाई, यह क्या हाल हो गया यार, अभी की प्रॉब्लम सॉल्ट करने के लिए नौकरी मिलनी बहुत ज़रूरी है, और नौक लोगों जैसा फॉर्मल पहनना होगा, बाल कट करने होगे, मेरी दाड़ी, मेरी दाड़ी भी हटानी होगी यार, क्या कर सकता हूँ, अगर नौकरी चाहिए तो कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ेगा, गुदिया हो, प्री में दाड़ी होगी प्रीच में वह अगारी थी आगारी अगारी वापस आगाए अभी जो लड़की अंदर गई वो कॉन है, इस कंपनी के अरवटाइसिंग मैनेजर, अच्या मैंने उसंवाइड ए अगाराइज आगारी अगारी नोगारी आगारी थी आंकर गोरी ही समझा दोन क्या है और ना लेंगी उनकी हां से तुमेरी नौकरी देगी वो सच मेरी डालिंग मुझे देखते ही ने लगती प्रशान किया तुने क्या करें आब गौरी भी चाहिए, नौकरी भी चाहिए. डोंट वरी, जब सारे दरवाजे बंद होते हैं, तो एक खिड़की खुल जाती है. खिड़की? वो काहा है? खिड़की का मतलब आइडिया. कैसा आइडिया? देख, गौरी तुझे पहचान न पाए, और तुझे नौकरी भी बिल जाए, तुझे वस्ट गैट अफ चेंज करना होगा. अब एक चपल से मारूँगा तुझे, क्या पुराने फिल्मों का आइडिया दे रहा है तू? गौल्ड इस गौल्ड माई डियर. क्या यार? अरे, और कोई रास्ता भी नहीं है, तेक लकी, तू लकी नहीं है, विक्की की तरह एक्ट कर, नौकरी पाले, तू भी एश करेगा, और मैं भी एश करूँगा. अरे, इससे भी बड़ी बड़ी प्रॉब्लम तूने तो चुटकियों में सुल्जा दिये यार, तुझे मैं क्या सिखाऊंगा यार? तेक लकी, सॉरी, विक्की, भगवान का नाम ले, लकी कुमार, विक्की बंजा, जय हो! भगवान बोल रहा है, भगवान, अबैं तेरा भगवान क्या कर लेगा, जया, पत्तर के सामने आज जोड़ते रहते हैं सब पागल. कैसे भी, आप बुला ही लेते हो ना? आल इंडिया 33 करोड भगवान की लिस्ट में आप ही सबसे नंबर वन पर हो. और आप बहुत ही स्ट्रॉंग, पावफुल हो ऐसा लोग कहते हैं, मैंने ऐसा सुनाया, लेकिन परसनली कभी मीट करना नहीं हुआ, वो क्या है ना कि… मैं आपके भरोसे परी आया हूँ भगवान, मुझे से अगर कोई घलती होगी हो, तो मुझे माफ कर देना, मुझे माफ कर देना, मुझे माफ कर देना, ओम वक्रतुन महाकाय सूरिकोटी समप्रव है, निर्विग्नम कुरुमे देव है, सर्वकार एक्शुज़र्वादा… डिरेक्ट मैटर पर आता हूँ, एक तो मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, और सेकेंड गौरी मुझे पहचान ना पाए, देखो, फॉर्स टाइम मैं आपसे हल्प मांग रहा हूँ गुरू, मुझे हल्प करके आप अपनी नंबर वन की पोजिशन को बचा कर रखो, आपको मे नू कंति है, डियुएं यह कॉन से डबा सलून में लाया है इसा मत बोली अस है, यह मंदिर जासमार, देखें सब्सक्राइब करें आप अपर बाल कटवाते हैं और यहां बाल कटवाते हैं चलने के लिए आप यहां पर बाल कटवाते हैं शुक आपने बाल कखेंगे अबने आई है कोई भी सलून खुला नहीं है हमारे पैसे कर देखते हैं यह तो काफी कुछ अज्जास करना पड़ेगा तो तो इधर आओ ना अब रेडी सर देख तू लकी के सर पे हाथ रख रहा है तो ये तेरा लक है कुछ भी गलत मत करना थोड़ा अच्छे से करना यार भाई ने मुझे सब कुछ बता दिया है आप तो अपना सर बस मेरे हवाले कर दीजिए आउटस्टेंडिंग साधू का कमाल देखिएगा कलाकारी से भरपूर है अपनी कला दिखाने के वाद आपके सर की वेल्ली बढ़ दियाएगी सर यू जस्ट स्माइल एंड प्लीज गिम होते हैं है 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 क्या बात है रेडी सर सूप नगे यहाँ वाव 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 क्या जो देंदो आप बेड़ वेड़ वेड़ आपात है स्माइट लगरे वाँ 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 जटकास यार क्या वाँ लवली सुबाब मुझे प्यार करने वाली अभी मुझे पक्का नहीं पैचानेगी न अरे वही लड़की क्या तुम्हें पैदा करने वाले मादा तक तक तो यहीं है ना क्या पूछ रहे हो इनके साथ जो लंबे बाल वाला था वह यहीं है लगता है इसने आपके कपड़े पैचान लिया होगा क्यों है कपड़ा देखकर नहीं आँखे देखकर पता जल जाता है अरे 420 सब कुछ तो चेंज होता है लेकिनी आखें कैसे चेंज करूं मैं हजारों लोगों के बीच रहा हूं वह और ही मुझे जरूर पैचान लेगी डोंट वरी लकी उसका भी इलाज है कम्प्यूटर पॉइंट प्रोग्राम हैं कमें लॉंग वे सेंज डॉक्टर साब नमस्ते आप सर मैं फोन आई बॉल कलर चेंज आप लोगों का ही इंतिजार कर रहा था बैठ ये इतना एक्साइट क्यों हो रही है अरे यार ये स्पेशलिस्ट हैं ये हर काम को एक्साइट होकर ही करते हैं ये जो मेरी आखे हैं आपको उचमाइट को हो आप सिर्फ और ये सब रेडी है ना हाँ सब रेडी है दोनों मिलकर मुझे मारना चाहते हो क्या क्या बखवास कर रहा है ये जुक्तर आदी फेमस आई स्पेशलिस्ट ये जी नियुक्तर आपने इस से पहले किसी का आई कलर चेंज किया है ना हाँ बहुत हो क्या लेट ना यार तू सब शुरू किजिया आप क्या बख़ित कि नियुक्तर आपने याखे को लग्तर निवी जे पहले हो। क्या अंट्र नियुक्तर ल आपने यारे ख़ले है आपको चांद पर होना चाहिए प्रित्वी लोग तो क्या पूरे चंद्र लोग पे भी ऐसा डॉक्टर नहीं मिलेगा डॉक्टर आपके फीज देखो मैं उसमें एकदम पक्का हूं किसी को धोखा नहीं देता ये लो हां जिस पर भी एक्सप्रिमेंट करता हूं कुट्ता हो बक्री हो सबको फीज देता हूं तो तुमको भी दूंगा ना यह फीज लेने वाला नहीं देने वाला डॉक्टर है हो गया अपना का अभे नालायक तुझे पैसा चाहिए था और उस डॉक्टर को एक्सप्रिमेंट करने के लिए एक बक्रा चाहिए था वो मैं मिल गया मैंने आखे चली जाती तो क्या करता आखे गई नहीं ना टेंशन क्यों ले रहा है वैसे भी लेंस के लिए हमारे पास कलर चेंज हो गया है और गेट अप चेंज करने के लिए हमें चेंज भी मिल गया है वाओ सर्थ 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 प्रॉप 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 सर्थ आप ही हो ना जो कल रंग भी रहंगे वकर रहे थे रहे हैं कल देख को बेकार लग रहे थे आज बिलकुल राजकुमार लग रहा रहे हैं आप ऐसे रहेंगे तो हर जगे काम मिलेगा आज मैं आपको नहीं रोखूंगा ब्लॉप थेंक्यू अ आपका थांक्स चुड़िए मैं ही लखी हूँ ये बात किसी को मत बताना ठीक सर नहीं बताना जाएए सिर्फ मुझ से बोलने से नहीं चलेगा प्रॉमिस करो इतनी जोटी बात के लिए प्रॉमिस जाएए सर्थ भगवान के लिए प्रॉमिस कर दो आपका कुछ नहीं बिगड़ने वाला अरे करो यार इ सब्सक्राइं चली जाए आप लगी है किसी को नहीं बताउंगा यह मेरा वादा हैसा है कि अज़ीज चाहिए सब्सक्राइब मुर्ण लॉऑर लॉवर्ट लॉओर्ट लॉऑर्ट लॉऑर्ट लॉऑर्टesy इंटर्विउ एक्स्क्यूज मी आपका लखी नाम का कोई भाई है क्या जी नहीं मेरे पेरेंट्स का में किलोता बेटा हूं तो मिस्टर विक्रम कुमार डिग्री दो साल पहले आपने पूरी कर ली थी तो आपने कहीं काम क्यों नहीं किया दो साल से जो मैं चाहता था वो का मुझे अब तक नहीं मिला था और आसान काम भी बहुत ही मेहनद से करना यह मेरा तरीका है आपका कोई कजिन ब्रादर है क्या लखी नाम का जी नहीं मेरे पूरे खांदान में मैं एक ही लड़का हूं आपका निक्नेम है क्या लखी आइसा कच एक्स्क्यूज मी मैं इस काम के लिए मेरे सारे पर्सनल डीटेल्स इस सर्टिफिकेट में हैं और आपके लिए वो देखना काफी होगा मिस्तर विख्रम इस फाइल में आपको वर्क लेट सारी डीटिस मिल जाएंगी एक प्रोडेक्टर जिसको पर आपको ओंसेट डेलाप करना अगर आपका कॉंसेप्ट नाखरी पक्तिए तो आपकी नुकरी पके रिख्र सर् तुम तुम आपको बहुत ही परिशान किया है लेकिन मैं नहीं करूंगा आपके कमपनी के बार में अच्छा अच्छा बोलते हैं और अंदर देखो तो आप बच्चे की तरह को अच्छा लकी लकी कर रह यह है वेरी पनी एक्स्क्व्समय और करते हैं करते हैं फेंटास्टिक, सिर्फ एक दिन में दस ओप्शन्स, वहरी गुड, थैंक यू, वहरी नाइस, अन्बलीविबल, थैंक यू, सर, वेरी गुड वर्क, थैंक यू, गौरी, ही इस दर राइट परसंट, आ थिंक यूर पे विल दू वंडर्स, और आपको नौकरी की सारी डीटे अब है पागल लोहीं, इतने दिनोermot तक तो वही किया था, आगे भी वही करूंगा, गरी, कारिय को श्रू, थैंक यू, सर, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू थैंक, यू, हात मेरे विकी बनने के बाद तो मेरी लाइब वाइट एंड वाइड हो गई कमपनी की कार, कमपनी का फ्लाट, राजी होगे बॉस येज़ येज़ हेलो, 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 ए फोर ट्वंटी, आपर रूम देखाना क्या हुआ आपर क्या लग्की है यार तू हाँ यार क्या लग्की है यार तू 420 क्या लग्की कम इन हाँ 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 विक्या तू यहां मैं यहीं सामने वाले फ्लैट में रहता हूं हाँ पता है मैंने तुमें चाबियां दी थी येस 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 अरे इधरा मैं अपने घर पे गया थे तो भगवान का अभिशेक करके ये बहुत ही पावफुल चीज लाया हूं अपने घर पे बांधिये तुम्हारे घर भी लगा दू आप देखा हाँ सबकोई डाउट होता है वह क्या होता है वह होता है और शेट्धी कुम्बले की तरह दियो यो ना प्रचोदेयार और शांती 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 ही शांती मेरा फ्लैट आपके फ्लैट के जैसा लगता है एक ही सुसाइटी के है लो और कामपनी ने दिया है तो एक ही जैसे होंगे कितनी सप्राइजिंग बात है ना आफिस में भी आमने सामने यहां भी आमने सामने एक मिनिट अभी आई मैंने एक ही बार अपनी लाइफ में उस गणपती के पास हाज जोड़ा था तो मुझे नौकरी भी मिल गई और जिस लड़की को चाहता था वो भी मिल गई इसलिए तो वो नंबर वन रैंकिंग पर हैं एई सब मेरे आइडिय का चमतकार है बाई हाँ यार फॉस टाइम तेरा फ्लैट में सेटल हो जाऊंगा है शादी होने के बाद अलग-अलग फ्लैट में कैसे रह सकते हैं मतलब तो शादी तक पहुच गया क्या अभी तो अपनी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आने का चांस नहीं मेरे आइडिया को करने के बाद कभी प्रॉब्लम नहीं आती है भाई समझा यह क्या देख रहा हूं मैं यह क्या दिख रहा हूं मैं लकी विक्की बोल के सारे शहर को बिवकूप बना दिया लेकिन तेरे इस दुश्मन को बिवकूप कैसे बनाऊं अब कोई चांस नहीं है तोगेया भाई तो गया मैं देख यार तुसारा समान पक्क कर ले यहां से मैं यहां से बोलेảं आघ्ल कंपती अगर आप नंबर वन ये मैं स्टलोजाओंगा मुझे बचाए गन प्दीक मुझे बचाओ गन्पती, मुझे बचाओ बचाओ मुझे बचाओ प्रटेटँ बचाओ पट्रकशा यह मुझे मुझे looks, यह इइइ पॉपॉपॉ पहुआ है हैं आरे इस पत्ते ने भी मुझे नहीं पहुआ ना ओ यस अरे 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 यसे देखिया रहा है मुझे देखे बौक ना आरे अम लगी बॉक ना भॉक भॉक फोट्वंटी इधरा अरे देवागंपति आपने मुझे बचा लिया इधर चलना चलते हैं उदर देख उसने भी मुझे नहीं पेचाना अरे मैं तो इसे बहुत ही इंटेलिजेंट समझता था लेकिन यह तो ऐसा नहीं है अरे मुझे कैसे घूरा है चाल नीचे बैक अरे मैंने को जूजू से इंटेडियूस नहीं कर वाया है यह मेरी जूजू है है ना जूजू मैं लाइफ मैं लव मैं एवर्यथिंग जूजू विकी को हाई बोलो हाई ज्याता पास मच्छा घरवड हो जाएगी जूजू आ लव डॉग्स के यह तस नाइस चाल ऑके अवह अव्य वह जूजू बहाई कमाल हो गया अरे मेरा तो सेटल हो गया यार वो कुटा भी मुझे नहीं पेचान साकी में लगी हूँ पहचानी नहीं सकता यूनो वाट ये जगा मैंने इसलिए सिलेक की है क्योंकि इस जगा पर बहुत ही फ्लोटिंग पॉपलेशन है सुभा से लेकर शाम तक यहां पर देखो पहले वो जगे का है यह यह जा नहीं में आसे इसके बारे में मैंने बहुत ही रीसरच की है ऐसा एरिया हमारे आसपास और कहीं भी नहीं है इस एरिया में अगर अपने कंपनी के होल्डिंग्स लग जाए तो अपने कंपनी की इस एरिया में अगर अपने कंपनी के होल्डिंग्स लग गए तो मैं भी तुम भी गए और पूरी कंपनी गई चलो आओ अच्छे लोग है ऐसा मुझे लगा था लेकिन तुम ही देखो ना यहां पर सभी छपरी लोग है बाहर सूसू करते हैं इसलिए तो अचलो चलो आओ तो पर क्यों तुमने मेरा टाइम बेस्ट किया बता इसे पता था कि मेरा ऐसा फिटिंग होगा करके हैं क्या फिट नहीं होता है थोड़ा थोड़ा अपने स्कंडेट की सब सेट नहीं होता आओ ना चलते हैं इस एरिया में सलू ने तुझे कैसे पता चला यार अबे उस कम कराने के लिए काउंटर से टिकेट लेकर क्यों में लगना पड़ता है क्यों में हालो आज सेटरडे है पूरा हाउस फोले अंदर जाने को नहीं मिलेगा अंदर जाना है तो ब्लैक में टिकट ले चाहिए क्या यह सब क्रिकेट मैच में ब्लैक टिकट होती है ठीटर में ब् भाई नहीं हूँ मेरा फोटो लगा है निकाल भाई यह सब आपके महिमा का लख है जब आपने आपना लुक हमारे हां चेंज किया तो हमारे गुरु का लख ही बड़ी ब्रैंचेस ओपन करके आराम से जी रहे हैं कहां है वो साधू आप कि अब कि अब कि अब कि अब कि मेरे फोटो की होड़िंग्स लगाई है पहले उसे उतार वारना बात करता हूं सौरी साधू भाई तुने सिर्फ इसलिए मुल्य मारा तेख लखी तूर रोयल्टी मांगे कर तुम्हें रोयल्टी देदुगा लेकिन मां होड़िंग्स अब रोयल्टी भूल्टी भूला तो तुम्हें गुस्ण मतकर तुझा इस गाल की वैल्यू पता है क्या पता है बहुत वैल्यूबल है सारी लड़किया चुम्हा देती है चुम्हा तेख श्पू कैसा फील हो रहा यह देख डालेंग्स यह देख जाने मन रोमा तो उन लोगों का फील होना छोड़ दे वह घूडिंग अगर मेरी गलफरेंड ड़कले की तुम मेरा क्या होगा तेरी गल्फरेंड के संबंद क्या है यह से बोलेगे तो रेंस की चालने नूं और बात नूंगा के पीछे पड़ी कहानी है कैसी कहानी है तो यह बात है लगी यू डॉंट वरी तेरे लव के आगे मेरा बिजनस कोई वैल्यू नहीं रखता है निकाल दूंगा सारे बोर्ट निकाल दूंगा यू डॉंट वरी यू कैरी ओव तरहां सौरी यार थेंक्यू थेंक्यू बडिक्यू निकाल दूगा यार लेकिन कलके कलके क्या कलके पीपर में एड दिया है मैंने कैसे रुकेगा कलका पेपर डिस्पैच हो गया अब क्या करेंगे यार क्या भी क्या करें कल वो पेपर गौरी के हाथ में नहीं आना चाहिए बोलता हूं तुझे अब ठीक से खड़ा हो ना जरी तो है को टॉंटी जाओ पेपर लेकि आजा नो शोरी कभी नहीं मैं कभी नहीं करूंगा अब बे लोफर सारी गंदी हरकतें तो करता ही रहता है और पेपर लाने बोला तो उसे तुझोरी समझता है जा जाकके पेपर लेकिया अजडी अलती मैं कुछ भी करूंगा पर करूंगा मैं कभी नहीं करूंगा पर चारव अंदर आ लाओ बधरु में बिच्टाह करें पिक जुछू चुछू प्रेड़ू करें जुछू प्रेड़ू अट करना बिच्टाह जार है तुछूर है आइ पोप्रे सारे पेपर फिनिश हो गए हुआ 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 है अरे पाप्रे ये कौनसा पेपर मीस हो गया है अब में क्या करो हाइ हाइ तुमने बिखी को देखा नो मैम अरे कौन है यार पेपर देखा तुमने इसलिए यहां चुपए हो ना यह बबल गम डबल गेम मुझे दोनों ही पसंद नहीं है तुम इतनी जल्दी चेंज हो जाओगे मैंने सोचा भी नहीं था देखो मैं जान बुचकर चेंज नहीं हुआ मेरे हालात ऐसे थे कि मेरे हाथ में पीपर आएगा तो मुझे बता चलेगा और मुझे बता चलेगा तो तुम पर्स जाओगे ना तुम क्या समझ रहे थे इसी प्रोजेट के बार में बात कर रहा था तुम यह प्रोजेक्ट हैंडल कर पाओगे या नहीं यह बताओ अरे पक्का करूंगा तुम्हें पसंद आया तो हैंडली क्या स्टेरिंग भी करूंगा इस नारा जोक वेगी इस प्रिटी कॉंगेड अ जितना भी मुश्किल हो मैं ये प्रोजेक्ट जरूर हासिल करूगा तुम्हारे लिए तो मैं जरूर करूँगा शौ इतना टालेंट होने के बावजू तुम क्यों छुप रहे थे हां वो भी एक तरह का टैलेंट ही है एंवेस अम हाबी नव इसी खुशी में वन कॉफी हाँ बोले यार 420 आज शाम को गौरी मेरे घर पर आने वाली है मतलब मैटर यहां तक पहुंच गया है वो सब छोड़ और मेरी बात ध्यान से सुन मैं ही लगी हूँ ऐसा प्रूफ करने वाला कोई भी सामान अगर घर में हो तो उसे हटा दे थोड़ी भी गड़ नहीं नही एक्सक्यूज मी क्या हुआ यह तेरा चेन बैल्ट वगरा सब कुछ दे दू क्या हाँ दे दे हमारा सारा कॉंसेंट्रेशन हम जो काम कर रहे हैं बस उसी पर होना चाहिए क्या हुआ यह तेरी फेवरेट ब्लू जीन्स है उसे भी दे दू क्या हुआ दे दे ठीके ठीके देता हूं अच्छा सुन एक रिंग बच गई है जो भी है वह सब का सब दे दे कमिन लेकिन बार पर मुझे फोन मत करना हां सॉरी वोट्स ओल दिस अरे आ रहा हुना कौन है बार बार बेल बचा रहा है अरे आ रहा हूं यार रुको क्या का मैं बोलो यह गाली दे रहा है यह नमस्कार कर रहा है कौन तुम बताओ आपने बुलाया था सां मैंने आपने इंडिया बेकर प्रेजिटेंट अच्छा यह वो है बिकार इंग्लिश वाला बैंगलूर में भीक मांगना है तो और लेंग्वज आलसो करें अहां सब्सक्राइब कर रहा है इदर सुनिया मेरी बात समझे प्याहर से देखिए कपड़े नहीं खाने के लिए कुछ तो दीजिए सर धास खाने के लिए घर में कुछ भी नहीं है घर में खाना नहीं बंता है कपड़े मिल्के न अब चुप चब आँस निकल लो जो बहुत जो चुपकर धीरे बोल ठीरे बोल एक मिल्ट रुको यह सोनी का बना हुआ है इस पर भीक मांगना तुमको बिर्यानी मिलेगी देखो अब दुबारा यहां पर मता ना समझे चल जाओ यह जाओ मां जी लाइफ में डिस्टबंस बहुत होता है फिर चाहे कुछ भी कियो ना हो हमें डिस्टब बिल्कुल नहीं होना है क्या हुआ अरे सुन लखी सुन लखी यहां प्रॉब्लम हो गई है यार कुछ भी होने दे तुही मैनेज करके मार है हेलो हेलो लखी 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 बोला मैनेज करूं कैसे मैनेज करूं यार आइडिया हमें यह प्रॉजेक्ट नहीं जरूरा होगा अमा मा अर्थी उतार रही है हमारे कर में फॉर्स टंक को याता है तो उतारो मा अर्थी उतारों अंदर आओ बेटी विकी पापा नहीं उसका डैडी यहाँ वेरीफनी आजाओ आजाओ हाई हाई कैसे अतु मैं बहुत बड़ई आंग Señor रहाँ अप्टिए रहाँ वो मेरा पोटा है बेटी यह क्या बेटी मुझे तुम ऐसे क्यों घूर रही हो मैंने लिए ईसलिए नाएंटी डालने के लिए उम्रों का क्या मतलब मैं तो घर में। नाइंटी डालना ही पसंद करती हूं तुम्हें नाइंटी की आदत नहीं है क्या मुझे आदत नहीं है यह सब आदते रहनी चाहिए नाइंटी डालने से कितना मज़ा आता है इस सब क्यों लाए तु अभे फोन किया था घर में प्रॉब्लम हो गई है तूने बोला कि सब कु देखते जा देखते जा अब क्या हुआ गणेजी को बनाते बनाते इश्वर को बनाएगा तो चलेगा तूने तो सीधे यह यह को ही बना दिया चल्व हमारे एरिया की सारी लड़कियां बुढ़ियां सभी नाइंटी डालते हैं क्यों डालती थी मुझे नहीं पता एक बार जाल कर देखा नाइंटी डालेकर बाद इस बात का पता चला उसे नाइंटी नहीं कहते नाइटी नाइटी यह जोड़ा सा है मैंने वही कहा नाइंटी बात करते रहो मैं भी आई कॉफी पिए सिर्फ कॉफी क्या बेटी पहली बार घर आई हो सिर्फ कॉफी पी कि जाओगी नहीं बेटी आज तुम्हें मेरे घर का खाना खा के जाना होगा अरे रहने दीजे पापा इन्हें कोई अरजन्ट काम होगा तो इन्हें तकलिफ मत दीजिए फिर कभी देख दो देखो बेटी तुम खाना खाकर ही जाना माँ जबर्दस्ती थीक है मैं खाकर जाओंगी थोड़ा से डालीएगा गौरी हमारा विकी बहुत अच्छा लड़का है आजकल के लड़के इतने बड़े-बड़े बाल बढ़ाते हैं मेरे विकी ने कभी नहीं बढ़ाए बेटी तुम ऐसे रोक्यू रही हो मिर्श ज्यादा हो गई क्या नहीं तो फिर अपनी लाइफ में पहली बार में फामिली के साथ पैठकर खाना खारी हूँ क्या हुआ बेटी तुम्हारे माबाप नहीं है क्या नहीं है देखो बेटी आज से तुम हमें ही अपने माबाप समझ लेना हम अब चलो बेटी खाना खाओ थांक्स फॉर डिनर माइ प्लीजर पहले तो मुझे तूम अच्छे लगते थे पर अब तुम्हारे घर वाले भी अच्छे लगने लगे हैं फामिली केसे कहते हैं यह मुझे आज पता चला एंवे गडाइट ओके गडाइट बाइट बाइट से तुमोर्या एस यह वह कल में कुछ प्रॉब्लम में क्या हम दोनों एक ही ससाइटी में रहते हैं एक ही आफिस में काम करते हैं जाने का रूट भी एक है तो फिर हम अलग-अलग कार से क्यों जाएं आज से हम दोनों कार में एक ही साथ जाएंगे हम अगर तुम्हें कोई अतराज ना हो तो तुम्हें कोई अतराज नहीं है न हम चलते हैं बेटा जाना जरूरी है क्या माँ है गाह में बहुत है चलो जली चलो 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 एए फॉर ट्वेंटी मुझे चार नाइंटी भीज़ना लगी भूल जाता है तुसे याद दिलाना और याद भीजना यह तो बहुत जादा बहुत ज़्यादा पेज़ है यार यह तो हनुमान है कैसा यार तु अच्छा है ना देना अच्छा हुआ तु यहीं मिल गया और न फंस जादा यह सर कौन है पैचान नहीं पाया अपार्टमेंट के और तेडी मैं तेरा दोस्त हुं लगी यार वो बहुत बड़ी कहानी है क्या हुआ पता है वो यूसे में रीटा है इसलिए बोला था कि दोस्तों की बात माननी चाहिए अच्छा यह बता आखिर हुआ क्या बता अरे हनुमान कुछ बोलेगा भी मेरी लाइफ का डोर क्लोज हो गया यार मतलब नौकरी गई कि पैसा भी गया मतलब तेरा घर भी गया और साथ में चट्डी भी उतर गई यही है मेरी कहानी अरे तु टेंशन मतले यार अभी हमारे पास सब कुछ है तु भी हमारे साथ ही सेटल हो जा तेरा ऐसान चुकाने का मौका मिल गया है मुझे हमारे तो चिंता मत कर चल आज अंदर चल अंदर चल और अंकल ठीक नहीं है अंकल चोर नहीं है अंकल तो बहुत अच्छे है अंकल मुझे दो अगर यहां पटाके फोड़ोगे तो क्या मज़ा आएगा तो कहां फोड़ने से मज़ा आएगा अंकल कभी कुत्ते की पूच पर पटाके बांदे हैं क्या जूजू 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 क्या हुआ तुमें तुम ठीक तो होना इस जोड तो नहीं लोगी हास्पिटल ले चलते हैं हास्पिटल थोड़ी ना बूसकता है ऑजी कि थोड़ा दरके आया और दो नहीं गोना कंगा तुम लोगों मेरी जोड़ों चली जाये चलो अगर तुम कहती है तो मैं छोड़ देता हूं तुमें मेरा जुजु इतना पसंद है बहुत आई लाव यू जूजू तुम्हारा कंसर्ण तुम्हारा एफेक्शन मुझे बहुत पसंद है थांक्यू सो मच अरे अपने बीच यह थांक्स की क्या जूरूत है कुछ नहीं हो है चलो चलते हैं यह यह चोर है इसकी बात मत सुनो मैंने कहा था ना यार लखी जूट बोलके बहुत दुनों तो खुश नहीं रह सकते यार तेरी बक्वास बनकर मैंने एक जूट बोला है आज मेरे पास सब कुछ है देख सब कुछ तो आ गया मेरे पास कल गौरी भी मेरे साथ रहेगी देखना तुम कुछ कहने वाले थे ना कहो ना वो तुम तुम बहुत ब्यूटिफुल हो थांक यू यही कहना था तुम्हें एक्चुली इस प्लेस पर लोग बहुत कम है तो ब्यूटिफुल लग रहा है ना यह ओडर से इसके अलावा एक्सकी और यह ओडर सूप बहुत अच्छा होता है खालो इसे अब सॉरी पीलो इसे अब तो बुलो वह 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 एक्स्क्यूज मी में एक मिनिट बाता हूं आकर बताता हूं अब तु आईलव यू बोल नहीं पा रहा है यार तुम अबै तेरी तो आईलव यू बोल नहीं पा रहा है थू ए ऐसा थूकना ठीक बात नहीं है समझा ना थूकना कान की निचे बजाना चाहिए तेरे को I love you, ये बोलने के लिए कितना तड़प रहा था तू, अगर तेरी जगा मैं होता तो उसे सौ बार I love you baby करके बोलता, इसलिए तो तू रिजेक्ट हो गया, मैं तो पसंद नहीं था इसलिए रिजेक्ट हुआओ, लेकिन वो तो तु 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 अब चलते हैं, अब चलते हैं, I love you, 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 I love you कियों कि मैं दिल किसी और को दे चुकी हूं उसका नाम लखी है किया लखी है तुम्हें पर्स टाइम आफिस में देखकर मैंने तुम्हें लखी ही समझा था और मैं बहुत कुछ हो गई थी लेकिन तुम लखी नहीं वीकी हो यह जानकर मेरा दिल बिल्कुल टुब किया तुम लखी से प्यार करती हो तुम लखी को चाहती हो सिर्फ चाहती नहीं हूं वो मेरी जान है मेरी लाइफ में मेरी लिए सबसे इंपोर्टेंट एक ही इंसान है और वो है लखी फिर भी मैंने उसका प्यार accept नहीं किया क्यूंकि प्यार में तीन stages होती है वेकी पहली लड़का लड़की के पीछे पड़ना या लड़की लड़की के पीछे पड़ना अगर एस stage में कोई एक मान गया तो मतलब सब खत्म सेकंड स्टेज होती है, मीटिंग, डेटिंग, सनिमा ये सब होता है टाइम पास करने के लिए उसके बाद शादी, सेटलिंग डाउन मुझे लखी के प्यार को पहली ही स्टेज में इच और एवरी मॉमेंट एंजॉय करना चाहिए था लगी के लिए तो मैं ही हूँ न, उसकी दुनिया मुझे छोड़कर आखिर वो कहां जा सकता है लेकिन मुझे ही गलतिया हो गई अचानक वो कहीं गायब हो गया मैंने उसे हर जके रूंड़ा, जहां वो मुझे मिलता था उसकी बारे में सोचे बिना एक बल भी नहीं रह सकती आज भी मैं उसी के इंतिसार में हूँ लाकि मुझे कितना प्यार करता था पता है विकि महाई गॉड, मैं जहां जाती थी मेरे पीछे आजाता था इस बेवकूफ का फिल्मी आइडिया सुनके तु बरबाद हो गया अपने लिए खुद गड़ा खोद लिया तुने गड़ा खोद लिया, क्या बोल रहा यार, तु क्या बोल रहा है देख या लखी, गौरी तुससे प्यार करती है फिर चाहे तु लखी हो या विकी हो, गौरी किसी और से प्यार नहीं करती है देख लखी, टेंशन मतले, टेंशन मतले उसके सामने जहां बोल दे कि तु ही लखी है, बोल दे उसको हाँ यार, गौरी के सामने जाके मैं ही लखी हूँ ऐसा बोल दो वो मान लेगी क्या अरे क्यों नहीं मानेगी वो हर फिल्म की स्टॉरी में ऐसी सिचुएशन तो आती ही है अगर तू मुझे ये सिनेमेटिक आइडिया देगा ना तो मार डालूगा तुछे हाई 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 वो तुमसे कुछ बात करनी थी मुझे हेर से ठीक है पुल्ट कि मैंने एक बड़ा जूट बोला है तुमसे जूट कैसा जूट कि ऐक्चुली वो मैं ही लखी हूँ तुम मुझे चाते हो और मैं लखी को चाती हूं अगर तुम लखी जैसे दिखते हो तो तुम लखी बन जाओगे क्या गोरी मेरा यकीन करो मैं ही लखी हूं जोक बहुत हो गया कमान बहुत काम पड़ा है एह पहले ओम्हेरे शो में एहीं कॉल करता था मेरा देता था ग्रीटिंग्स तरहा तुम्हें बदाता था तुम multiples सब्सक्राइए अंग के बाता रही है वह सब भीदी सब्सक्रान नमस्ते सर, नमस्ते, क्या बात है सर, एक help चाहिए थी, बोलिए सर, आपके लिए कुछ भी करूँगा मैं, very simple, मैं ही लखी हूँ, यह आपको गौरी के सामने कहना है, मैं आज तक उससे मजाग कर रहा था, यह वो समझे नहीं पा रही है, अभी आपको वो बात उसके सामने र सकते हैं, यह क्या कह रहे हो, चाहे मेरी जान चली जाए, लेकिन आप लखी है, यह बात मैं कभी किसी को नहीं बताऊंगा, अच्छा वो, अब तक वो पकड़ के बठे हो, ओके, दिया हुआ वादा वापस ले लो, और गौरी को आके बता दो, मैं सत्य हरिश्चंद्र हूँ, और रगुवंश का बेटा हूँ, रगुवंश का आखरी चिराह, दिया हुआ वादा कभी वापस नहीं लेता, दे, तुने इतने बड़े बाल बढ़ा कर रखें, और मेरे अच्छे कासे बाल कटवाद यह तेरी तो, ओके, देखो, अभी य एक कीसवी सदी है, अभी वादे को कोई कीमत नहीं है, गौरी के सामने बस एक बार बोल दो कि मैं ही लखी हूँ, देखिए, चाकू आपके सामने, पिस्टॉल भी आपके सामने, मुझे बाढ़ा लिए, मुझे कोई प्रॉलम नहीं है, लेकिन मैं अपना वादा वापस नह वादा नहीं तोड़ सकता है, यह क्या हो गया यार, ऐसा नहीं होना चाहिए था, ऐसा बिलकुल नहीं होना चाहिए था, यह क्या लकी, क्या किया तूने, तेरे को अंदर बाहर दुनों तरफ नहीं खेलना चाहिए, तू, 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 कोई सिनेमा का आइडिया नहीं डॉक्टर आदी ने अगर आके बता दिया तो गौरी मुझे लगी समझ के सीधे मान जाएगा इन दे यर 1952 डॉक्टर वह आप लोग है डॉक्टर नहीं है क्या बाते बोलो उसे अजन्ट मिलना है वो कहा मिलेंगे डॉक्टर यहां कहा है वो कबके उपर चले गए डॉक्टर उपर चले गए उपर मतलब वो नहीं चंद्र लोग गए हैं आपने उस दिन कहा था ना डॉक्टर आपको यहां नहीं होना चाहिए आपको तो चंद्र लोग में होना चाहिए हमारे डॉक्टर उसे चैलेंज मान कर रिजर्च करके सकसेस होकर चंद्रलोग मे सेकल हो गें क्या करूँ यार मैं तेरे पैरियस है जहां तेरे पैर जाते men वहां से कही और पहुंचाता है अब यह Doctor चंद्रलोग में चला गया है और वो घटिया सादू पता नहीं वह कहां पर है सादू सादू कोई बात नहीं कोई बात नहीं करके बुलाओ सम्तिंग किस रॉंग सीधी सीधी बात बताओ तुम लोग यहां क्यों आयो मैं ही लखी हूँ इस बात का तुम्हारे पास कोई एविडेंस अरे तुमा कराम मत कर लग्की नाम के सारे होडिंग को कलेक करके लग्की नाम के सलून के बोर्ड निकालके वह सब जला दिया मैंने और उसकी राख को कावेरी नदी में बहा दिये और सर्दों के आ लिए इतना ही नहीं उस दिन मैं सब के घर में घुज़कर पेपर कलेक्ट क सब को चाहिए तो लग्की नाम का कोई भी एविडेंस हो तो मुझे चाहिए था तूने मुझे समझ का रखा है तो बीडी को ले जाकर अबोर्शन कर वाने के बच्चा मंगें तो फिर भी दे सकती है लेकिन लेकिन ले जाकर ऑपरेशन कर वाने के बच्चा मंगें तो कहां से देगी वो अब देव को समझ का तो रहे सादू कूल डाउन का तो बेसी बात नहीं है तो मंदेर चलो मैं बताता हूं मैं नहीं आओ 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 तो यह बात है सेकिन हाफ में तो फिर से ट्विस्ट आ गया अरे यार तुमने तो सारे एविडेंस को जला कर रख दिया है तरी कि सब गढ़बर हो गई अब क्या करें यार अब अरे मैं जिन्दा हूं और मैं जिन्दा एविडेंस हूं अरे मैं खुद तुम्हारी गल्फरेंट के पास जाओंगा और उसको बोल दूगा के तुम ही लगी हो तुम्हारी बात कौन मानेगा यार हलो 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 डोंट यू अंडरेस्टिमेट मी आयम आउट्स्टेंडिंग साधू मैं क्या हूं मेरी कला क्या है यह तुम लोग अच्छी तरह से जानते हो अभी मैं कोई मामुली आदमी रही हूं वी आईपी वी आईपी बड़े-बड़े लगों के सर के साथ फुट यह चला जल्दी चला है ऊच्छाइद हमारा काम बन जा है वी गर्ल्स इसकी प्रोब्लम है और यूं और यूं सॉल्फ करकिया है तब तक तुम लोग टेक क्या है व्मॉई बहुआ जाना साधू ओके बाई-बाई-बाई साधो कुछ भी मिश नहीं होना चाहिए सब करेक्ट बता देना जो भी बोलना है वह में एकडम करेक्ट कर करके बोलुआ वहाँ क्या है मैं ही लकी हूँ यह बात तुम मान नहीं रहे हो ना मैं ही लगी हूँ ये बात प्रूफ करने के लिए मैं का आउटस्टेंडिंग सबूत लेके आया हूँ मैं अब ये मैं ही लग्य हूँ ये बात सच बताएगा और आ ये सुनकर तो मैं खुदी लखी नहीं यू लखी नहीं बोलूगा तो तुम ही लखी हो यह सकते यहाइकर मेरे पीछे पड़ जाओ मैं डॉत राइसा बहू बोलो सब्याओं लुक्यू क्या बात है अरे सो गया क्या अरे भाई हमको यहां आए दस मिनिट से ज्यादा होगे और तुम यहां दस मिनिट से स्थिल खड़े वह अगर तुम कॉलिंग बैल बजाओगे तो तुम्हारी गल्फरेंड को मैं सच बता कर अपनी गल्फरेंड के पास जाकर सद्ल हो जा मैं विलकुल विलकुल डॉंट वर यहीं प्रूफ करने के लिए मैं एक आउटस्टेंडिंग सबूत लेके आया हूं साधु अरे डरो मत यह साधु है साधु अब यहीं लगी हूँ यह तुम्हें सच बताएगा और यह सुनकर तुम मैं खुदी लगी नहीं हो लगी नहीं बोलूगा तो नहीं तुम ही लगी हो तुम ही लगी हो ऐसा बोलकर मेरे पीछे पढ़ जाओगी कमान साधु है हलो मैं हूँ साधु है आप इसे विकी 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 समझ रही है लेकिन एक दिन अपने इस दोस्त के साथ मेरे सलून में आता और मैं बिलकुल खाली बैठावा था चेयर पर सो रहा था तो मैंने चेयर को ऐसे घुमाई और यह बोला कि नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं करवारा मैं वापस जा रहा हूं तभी वहां पर सब कुछ पलट गया और इसके दोस्त ने मुझे समझाया कि मैं इसका जा इन स्टेंडिंग कर उसक प्रकाप यह वहां थे प्रकाप नाचि कैने प्रकाप यहां पुछ प्रकाप यह तो तुम सब लोग कौन हूँ यह क्यों आया हूँ और मैं हूँ कौन बताओ ना यह कौन है मदर पाकिजा या सिस्टर पेरेशा हाँ आ हाँ आ हाँ हूं अ हाँ आ यह हूं आ है अपका चल जा अब साथू भाई के सारे सलून्स मेरे हो गए अन्याय करके मेरी लाइफ को तुने खराब कर दिया ना 420 मैंने क्या जान बुझ कर किया खलती से हो गया यार करने के लिए तेरे पास कोई काम नहीं है तो मेरी ही लाइफ के साथ खेलने का तुने काम बना लिया मैंने तो सब कुछ भले के लिए किया था लेकिन क्या से क्या हो गया यार बैड लक जाने दिलकी सब कुछ करके अब इतनी आसानी से जाने दो बोल रहा है सोचा था साधू अंदर जाएगा सब कुछ इफेक्टिव तरीके से बोलेगा लेकिन उसका ही इफेक्ट खतम हो जाएगा मुझे क्या पता था यार बेचारा साधू वो उसका सर देकर मुझे और गौरी को एक करेगा ऐसा बोला था सर तो दे दिया बेचारे ने लेकिन तुम दुनों को एक नहीं कर पाया अगर मैंने तेरी बात नहीं सुनी होती तो आज मैं गौरी के साथ शादी करके हनीमून पर चला गया होता टेंशन मत ले लखी इसका भी एक आइडिया है मेरे पास गलती तेरी नहीं है तेरी बखवा सुनते आया हूँ ये मेरी गलती है कपसे तुझे सहते गा रहा हूँ प्लेट के अधुम था हूँ झाल फुटेला का अई थू प्लेट निए नियुटी वह थू और भी कारि को यह तो बोला था सब ने दिखुए वो दिखने में वह धिकारी जैसा लगेगा ना और कैसा लगेगा पक्का यही है ना ऐसा ही दिखता है ना यार यह हूब हूब वही है उसका चहरा मेरे दिमाग में बिलकुल फिट हो गया है अगर यह नहीं मिला ना तो मैं तुझेगा या ढूणे के तो मिल जाएगा जरा देख लो भाया यह बहुत ही पॉटन आद्मी है कहां मिलेगा यह यह देखो आप देखो देखो भाई आपका रिष्टेदार होगा दोस्तों का जानवचा वाला कोई तो होगा देखो ना भाई बंद करें सब चलूट अब उस भिकारी को हम कहां का ढूंडेंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है लकी एक आइडिया है जाने भी दे बैड आइडिया था अबे तेरी आइडिया सुन सुनकर मेरी जिन्दगी बतल गई अब जो है वो बोल दे भॉक कुछ बोलिए लकी एक आइडिया है हम इसके फ अब यह पर में डालेगा तो फोन पर फोन आएंगे बोला था का फोन आ रहा है थोड़ा पेशेंस कर पेशेंस कर बहुत जल्द बाजी तुझे फोन आता ही होगा फोन आया फोन आया अब भिकारी के रिष्टदार है क्या भिकारी का रिष्टदार नहीं मुझे भिकारी चाहिए बोल देसेजार कैश दो गया चेक जैसे चाहिए वैसे दे देंगे पहले यह बता भिकारी कहा पर है मैं उसे पकड़ने वाला हूँ अब जल्दी से आ जाओ का है यारлю को मैजिस्टक झूंड लिया लेकिन कई दिखीस नहीं रहे हैं है अब भिकारी के रिष्टवार्व हो हम्-भितार नही की रिष्टदार नहीं है वह नहीं चाहिए बोलो भिखारी हमं चाहिए बोलो दस हिजार कैश देंगा CHICK जो चाहिए वह दे पहले वो कहां यह बताओ यार अब करते वाला हो डोनाल के पास आजाए यह दिखाओ दिखाओ यह नहीं सौरी हेलो हेलो भीकारी के रिष्टदार हो क्या है बिलकुल मैं उसका पती बोल रहा हूं वो कहा है बोलो 10,000 रुपए कैश लेके सीधा मेरे पास आजाओ तेरे हाथ में लाकर रखूंगा वो कहा है बता यार अभी तुरंद मार्केट के पास आजाओ में पीछे हूं अरे मिल गया चोड़ो मिलेगा चल वेस्ट है अब यह क्यों कोई हमारे साथ खेल खेल रहा है वो मिलेगा भी नहीं वह नहीं मिलेगा और प्लेट भी नहीं मिलेगी एई लकी टॉंट वरी यार वो जरूर मिलेगा तू देखते जा यह आइडिया कभी फेल होई यह नहीं सकता ज़रूर वाकाउटों का अबे तू क्यों असरा है मेरी फटी पड़ी है वहां देखो लगता है कोई तुम्हारा रिष्टदार है अरे यह तो वही है वही है यह तो यह है तेरा मूँव तोड़ दूगा मैं मैं सोने की प्लेट की बात करूं यह वह नहीं है अरे कल तो ठीक था यह है इसमें गरम गरम खाना भी मिलता था लेकिन किसी कमीने ने सब कुछ गर्वड कर दिया क्या गर्वड कर दी मेरी फोटो पेपर में डलवा दी साब बरबाद हो गया उसे कीड़े पढ़ेंगे बागवान उसे पाफ नहीं करेगा उसका नाश हो जा प्लीज बाहर आजाओ गोरी सच में मैं लग्की आया हूं देखो तुम इस तरह शोर मचाकर मेरी बेज़ती मत करो चुपचाप चले जाओ हम सुबह बात करेंगे अरे या मेरे लाइफ डूबी जा रही है और तुम हिज़त की बात कर रही हो अब क्या है एक जूट बोलकर एक जूट बोलकर मैंने अपना गड़ा खुद खुद लिया है मैं लग्की हूँ ये प्रूफ करने के लिए कोई सबुद साथ नहीं दे रहा है तो मैं क्या कर सकता हूँ वो सेक्यूरिटी वाले को देखो अपने आपको सत्य हरिस चंद्र का पोता समझता है और वो साधु उसे वो कौन है उसे खुद नहीं पता और वो मुझे कैसे पैचाने का वो आँखों का रंग चेंज करने वाला डॉप्टर बता सकता था लेकिन वो जाके चंद्र लोग म आँ तुम्हारी दीवी प्लेट में दिखाना चाहता था तो वो प्लेट प्लेट जैसे दिखती नहीं तो मैं क्या करो मैं तुम मैरी जानो गौरी गberg करो देखो मुझे किसी बात का स्बीत नहीं चाहिए मुझे जुजु पर पूरा यकीन है उसके सामने मुझे कोई सुबूत नहीं चाहिए अगर तुम लखी होते तो जुजु चुप क्यों रहता वो तुम्हें देखते ही रियाक्ट करता भगाता तुम्हें और तुम्हें काटता अकर उसने तुम्हें पहचान ल कि बच्पन में किसी ने कहा था कि कुट्टे से मेरी जान को बहुत खत्रा है कि मैं सोचता था मुझे कुट्टा कटेगा तो रेबिस जैसी बीमारी होगी और मैं मर जाओंगा लेकिन इस तरह का खत्रा उस दिन तुमने मुझे लकी नहीं हूँ ऐसे पैचाना तो मैं खुद को खिलाड़ी और तुम्हें बेवकुफ समझता था बेवकुफ तुम नहीं हो मैं ही बेवकुफ हूँ अगर मैं ही लकी हूँ यह तुमने पैचान लिया तो गौरी मुझे शादी कर लेगी इसलिए खिलाड ही है किसी लव स्टोरी में या तो कोई बाप या कोई रिष्टेदार या भाई विलन बनता है उसके साथ जगड़ा करके पैर पकड़के मार खाके उस लड़की को वो पा भी सकता है लेकिन मेरी तकदीर देख बॉस मेरी लव स्टोरी में तू ही विलन है मैं तेरे समने क्या कर सकता हूं तुझे एक बात पता है हम लड़के अगर किसी लड़की से एक बार प्यार कर लेते ना तो बात खताम वही सब कुछ होती है उसकी जगह अगर बाद में एश्वार या र गौरी के लिए फिक्स हो चुका मेरा ये दिल गौरी चाहिए ऐसे बच्चे की तरह जिद कर बैठा है तो बता मैं क्या करूँ गौरी ही मेरी दुनिया है गौरी के लिए तू उसकी दुनिया है वो तेरा यकीन करेगी तू बस एक बार गौरी के सामने मैं ही लकी हूँ ये पैचान ले मुझे देखकर भौग पीछा कर चाहिए तो काट ले तभी तो गौरी मानेगी कि मैं ही लकी हूँ प्लीज विकी लेफ दा जॉब वाई विकी ने रिजाइन कर दिया पैता है तुझे कहा चला गया विकी कहा गया वो कि लकी हूँ एसे क्यों देख रही हो जानो ओ जो नहीं मिलने वाली चीज मिल जाए तो कुछ अजीब से खुशी होती है उस खुशी के मारे तुम बोल नहीं पा रही हो मैं जानता हूँ कि तुम मुझे बहुत चाहती हो तो मुझे कितना मिस करती हो यह तुम्हारी आखों से पता चल रहा है कितने दिनों तक अपने प्यार को दिल में छुपा कर मेरे साथ तुम खेलना चाहती हो दिल खोल कर एक बार बोल दो ना कि मुझसे प्यार करती हो कमान तुमारे अंदर के प्यार को बस एक बार ऊपन कर दो यह लगी कितना लगी है यह आज प्रूफ कर दो कमान बेब I'm sorry मैं तुमसे प्यार नहीं करती तुम बादल की तरह हो हवा जिस तरफ जाएगी तुम उसी डिरेक्शन में चली जाओगे मैं तुम जैसे इंसान से कैसे प्यार कर सकती हूं तुम मेरे दिल में थे यह सच है लेकिन अभी नहीं हो तुम्हें सिफ 2400 गंटे मुझे परिशान करके प्यार कर नहीं आता है पर उसे बचाना कैसे है यह नहीं पता प्यार करने वाले इंसान को जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए और इस मामले में विकी बिल्कुल सही है उसमे मुझे बहुत इंप्रेस किया है विकी हाँ मेरा को लेग विकी मैं उससे बहुत प्यार कर तुम कितने खुश होना जुचु आप मैं सोचते थी सरफ इंसान ही स्वार्थी होते हैं लेकिन तुम भी स्वार्थी निकले वो क्यों लाकी बन कर आया था वो क्यों विकी बन कर आया था ये मुझे नहीं पता वो जिस दिन विकी बन कर आया था उसी दिन से मुझे पता था कि वो मेरा लाकी है कितने भी रूप बदल कर आएगा फिर भी प्यार करने वाला दिल तो नहीं बदल सकता है ना लकी मेरी जिन्दगी में आएगा तो मैं तुम से कम प्यार करूँगी ऐसा सोच रहे हो पर ऐसा नहीं होगा तुमने सिर्फ लकी का मेरे लिए प्यार देखाया जुझू है पत् Meansसे कितना प्यार करती हूं यह तुम नहीं जानते ओन पिल्न को AMaida को और यह सहुत है 오늘도 मैं इतना प्यार करती हूं यह देखो कि ये ये उस ने मुझे फू स्ट टैंम दिया था और यह देखो यह उसका दिया हुआ फर्स-व्रिटिंग कार्ड ये विए फोर इचादर मुझे इसकी स्माई पशंद है स्टाइल पशंद ए हरकते पसंद है आखी पसंद है डांस ना पसंद है सच कहूं तो मुझे लखी बवहत बहुत बहुत पसंद है वो हर दिन मेरा पीछा करकर मुझे रोज, ग्रीटिंग कार्ड, चॉकलेट, वो सब देता था, और मैं उसके सामने ही उसे फैंक देती थी, लेकिन उसके जाने के बाद मैं उसे लाकर यहां रख देती, पर सर्फ तुम उसे पसंद नहीं करते थे, इसलिए मैंने उसके प्यार को एकसेप्ट नहीं किया, पता है क्यों, क्योंकि मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टन तुम हो, मेरी सिंदगी के मुश्किल दौर में तुमने मेरा साथ दिया, जब कोई नहीं था तब तुम मेरे साथ थे, अगर तुम्हारी जगे मामी पापा होते, और वो लाकी को करते, तो मैं उनकी बात कभी नहीं सुनती, पर मेरी सिंदगी में तुम्हारी बहुत एहमियत है, मुझे प्यार करने के अलावा लाकी को और कुछ नहीं आता जुचू, तुम्हारी अलावा, उचे इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करने वाला लाकी है, मैं तुम्ह पीचाहती हूं और उस लखी को भी मैं क्या करूँ लखी के बिना मैं जीनने ही सकती चुचू करूँ लखी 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 अब एक कमीन है जब भॉंक ने बोला था तब नहीं भोगा अब भॉंक रहा है तेरी तो तरुक तेरी तो मेरा बात करने का मूड नहीं है मुझे डिस्टर मत करो प्लीज मैंने कहा ना मुझे बात नहीं करनी तुम्हें सुनाई नहीं देता चुचु प्लीज मुझे अकेला छोड़ दो मैंने कहा ना में लखी के बिना नहीं जी सकती लखी मेरी जिंदकी तेरी तो में जए प्लीज मेरी मुझे लखी के लिए जूजू अब बोली आप लोग मैं क्या करूँ मेरी गर्ल फ्रेंड कुत्ते से प्यार करती है जूजू तो पनी आखे बनकर बच्चा